आज बनाएँगे हम बिना लहसुन प्याज के छोले और वो बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट बनते हैं। आप जैसे मैं दिख, दिखा रही हूँ, आप उस प्रकार बनाएँगे तो टेस्टी बनेंगे, नहीं तो नहीं बनेंगे। देखिए, तेल गर्म हो गया था, उसमें मैंने दो तीन लौंग डाल दी थी और जीरा डाल दिया था और ये मैंने एक टमाटर उसमें लहसुन, उसमें मैंने डाला था टमाटर के साथ उसमें एक हरी मिर्च, लाल मिर्ची, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार ये सबको पानी डाल के मैंने पीस लिया था और मैंने डाल दिया कढ़ाई में और इसको अब भून लेंगे। भूनना अच्छे से है इसमें थोड़ा पानी डाल के और जब तक भूनेंगे जब तक इसका तेल अलग ना हो जाए। आप तेल कोई भी ले सकते वो आपकी मर्ज़ी है, वो आपकी मर्ज़ी से चलेगा जो भी आप तेल लेंगे, लेकिन मैं तो इसको रिफाइंड में बना रही हूँ। इसके बाद मैंने इसमें डाला है सब्ज़ी मसाला और इसको मैं अब अच्छे से भून लूँगी। और नमक आपको सबको पता ही है, नमक पहले छोले जब उबालते उसमें भी होता है और बाद में भी डाला जाता है, तो इसलिए इसमें थोड़ा अपने हिसाब से नमक डालें, स्वाद के अनुसार डालें। इसके बाद मैंने डाली है एक चुटकी हींग और इसको मैं अच्छे से अब भून रही हूँ। दोस्तों कोई कन्फ्यूज़न की बात नहीं है और ये इस प्रकार अच्छे से भुन गया है और आप इस प्रकार बना के खाइए, बहुत टेस्टी बनती है सब्ज़ी। ये देखिए जी, ये मसाला अच्छे से भुन चुका है। इसमें डालेंगे उबले हुए छोले। ये देखिए, ये काबली चने भी बोलते हैं इन्हें, छोले भी बोलते हैं और सफ़ेद छोले भी बोलते हैं। आप जो मर्जी बोले, लेकिन स्वाद बनाना है तो आप इस प्रकार बनाएं। ठीक है जी, जो लहसुन प्याज नहीं खाते हैं उनके लिए बहुत अच्छा आइडिया है ये। और और ज़्यादा मसाले भी नहीं है, खाने में भी हल्के हैं और स्वादिष्ट भी बने हैं। तो दोस्तों इसमें मैं जो छोले में पानी था वही पानी मैं इसमें ग्रेवी के लिए ऐड करूँगी और इसको मैं ढक के उबाल लूँगी कम से कम पाँच या सात मिनट के लिए। इसको ढक के उबालेंगे अच्छे से मिक्स करके और उसके बाद मैं दिखाऊंगी कि ये कैसे बन के तैयार हुए हैं। एकदम गाढ़े तैयार हो जाएंगे बन के ये। ठीक है जी, ये देखिए ये बन के हो गए हैं रेडी। अब इसको मैं डाल दूँगी लंच बॉक्स में। ये देखिए, ये छोले की ग्रेवी आप देख लीजिए। इसको मैं मिक्स करूँगी, जैसे ठंडे होंगे तो और भी गाढ़े होते चले जाएंगे ये। दोस्तों वीडियो पसंद आते तो लाइक ज़रूर किया करें, क्योंकि मैं भी आइडिया लेके आती हूँ, मैं किसी की कॉपी तो करती नहीं, ये मेरे खुद के ही आइडिया होते हैं। और ये बन के कितने टेस्टी से छोले तैयार हो गए हैं लंच के लिए। धन्यवाद दोस्तों, आप अपना ध्यान रखिए और मेरा भी ध्यान रखिए। चैनल को सब्सक्राइब करें।